हेलो फ्रेंड्स, आज हम योग पर 10 लाइनें जानेंगे हिंदी में। तो चलो शुरू करते हैं। वन, योग का जन्म प्राचीन भारत में हजारों साल पहले हुआ था। टू, योग एक कला है जो हमारे शरीर, मन और आत्मा को एक साथ जोड़ता है और हमें मजबूत और शांतिपूर्ण बनाता है। थ्री, योग अभ्यास करने के मुख्य लाभों में से एक यह है कि यह तनाव कम करने में मदद करता है। फोर, योग से शरीर में खून का सही से प्रवाह होता है और शुगर की समस्या से भी छुटकारा मिलता है। फाइव, योग के द्वारा मानसिक समस्याएं जैसे क्रोध, ईर्ष्या, भय, चिंता आदि को भी हमेशा हमेशा के लिए खत्म किया जा सकता है। सिक्स, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस प्रत्येक वर्ष 21 जून को मनाया जाता है। सेवन, योग से पाचन शक्ति बढ़ती है जिससे मोटापा, कब्ज जैसे समस्याओं से छुटकारा मिलता है। एट, योग अभ्यास का एक प्राचीन रूप जो भारतीय समाज में हजारों साल पहले विकसित हुआ था और उसके बाद से लगातार इसका अभ्यास किया जा रहा है। नाइन, आज दुनिया भर में योग का अभ्यास किया जा रहा है। विश्व के लगभग दो अरब लोग एक सर्वेक्षण के मुताबिक योग का अभ्यास करते हैं।
टेन, योग के अनेक लाभ हैं जिनको गिनाया नहीं जा सकता। योग भगवान द्वारा मनुष्य को दिया गया एक वरदान है। धन्यवाद। अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। Take care, bye bye.